हेलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका एडवांस एग्रिकल्चर यूटूब चैनल पर दोस्तो आज की इस वीडो के माध्यम से आपको बतलाएंगे प्याज की उन्नेत खेती और नियन फार में जब भी हमारे किसान भाई प्याज की खेती करते हैं तो सबसे बड़ी जो शमस से आती है थ्रिप्स की यानि थ्रिप्स एक ऐसा रस्चूसा कीटे के ऐसा सकिंग पेस्ट है दोस्तो जिसके प्रकूप से नकेबल प्याज की फसल में जो पैदावार घटती है बलकि जो वड़वार है वो भी लगवग लगवग 80% कम हो जाती है पैदावार में 95% तक गेराबट देखने के लिए मिलती है तो थिप्स से कैसी आप रुख ठाम और कंट्रॉल पा सकते हैं प्याज की फसल पर प्रवपर बढ़वार कैसे लेंए प्याज का कंद कैसे बढ़ाएं तो समपूर जानकारी के लिए और प्याज की खेती कैसे गरो की जाती है ज़ादा पैदावार निकालने के लिए कब सब्सक्राइब करने वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का हमारा वैसा है और यान फार्मिंग प्याज की उन्नत खेती वीडियो में आगे बंडने से पहले आपको थोड़ा सा जानकारी देदें कि जो थ्रिप्स है दोस्त अब थ्रिप्स का प्रकॉप होता है स्टार्टिंग पर तब कोई भी हलके रेंज की इंसेक्टिसाइट काम कर जाएंगी लेकित थ्रिप्स का प्रकॉप जैसे बढ़ता जाता है और यदि आप थ्रिप्स को नजर अंदाज करते हैं दोस्तों तो इसे कंट्रोल कर पाना कर सकते हैं इसके अलाब सापर मैथरीन का स्प्री कर सकते हैं दोस्तों लांसर गोल्ड है निसेक्टिसाइट निसेक्टिसाइट केझ का इस प्रकॉप बढ़ी मात्र होता है दोस्तों आप जैसे खासकर डाव एंगरे चानश ़ानím की यथाठी पानी में Yo Oprah की दर्सें इस प्रे दोस्तों आप कर सकते हैं बढ़िया कंबरेशन के लिए त्रिप्स के लिए जैसे डाव अग्रोसांस की डेलिगेट है और घरड़ा कंपनी की पुलिस इन दोनों को मिक्स करके इस प्रे कर सकते हैं सेकंडरी बात कंद को कैसे बढ़ाएं यानि कंद का 80% SC जो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आती है 80 ml लेना है 200 लीटर पाने भोल करके आपको इस पर नहीं करना है आपको सीचाई के साथ जड़ों के पास इस्तमाल करना है पिला देना है पहले आपको निराई गुडाई करना है फिर यह 200 ml का दोस्तों जो डोज है आपको एक सब्सक्राइब की समस्य आती है दोस्तों सेकंडरी बात बीला परंगे संसंद उपर से सूखने लगती फसल प्रोपर बढ़बार नहीं ले पाती है तो इसके लिए सिजेंटा कंपनी की एमिश्टा टॉप फंगी साइट 15 लीटर पानी में 25 तीस एमेल स्प्रे कर सकते हैं लेकिन 15 लीटर पाने 20 एमेल सफी सेंट रहती है कापी अच्छे जट देखने के लिए मिलता है प्याज की फसल पर जब भी आप स्प्रे कर रहे हों सिलिकॉन चिप को मिलाकर स्प्रे करना चाहिए चलिए हम अपनी वीडियो को आंगे बढ़ाते हैं और डीटिल के साथ जा जबत रहती हैं अब कुछ किसान भाईटे जो खेटें मिलताइं की पचास्थ खेट यह चलिए क्व गरणाग सब्सक्राइब सब्सक्राइब और बेसाट डोच के उपर दोस्तों बात करते हैं आनि बुआई के स्माएग कब कुनसी खाद अश्या पी xकां जाईए जब आप पोधर उपण करते हैं तो सब्सक्राइब कुछ जिए अपर या जरूरी होते हैं दो से 3 ट्रॉली गोबरी खाद तो आपको लेना ही है SSP, Single Super Fast Fit और अबड़ा खाद दोस्तों आपको लेना है 100 kg DAP 50 kg और MOP Murrit और Potas आपको यह MOP लेना है 30 kg और यादी दीमक की समस्या देखने के लिए मिलती है वाइड गरब की समस्या देखने के लिए मिलती है तो Carofuron है फिपरोनिल का आप प्रियोग कर सकते हैं 3 kg से लेकर 5 kg इन सभी को मिक्स करना है और जब आप खेत की तयारी कर रहे हों पौदर होपड करते समाए इन खादों को आपको प्रियोग करना चाहिए सेकंडरी बात प्याज जो फसल है कंद बरगी फसल है दोस्तों तो कंदों का बिकास अच्छा हो तो कंद बरगी जो फसल होती है बैट बिदी से खेती आपको करना चाहिए बैट पर आपको यदि प्याज को लगाते हैं तो पर कंदों का बिकास बहुत बढ़ियां देखने के लिए मिले वाल है सीक्रेट फॉर्मूलेशन ये है कि जो प्याज की फसल है दोस्तो चमकदार क्वाल्टी और साइस से बढ़ाने के लिए जब प्याज की फसल 55 से 70 दिन के आसपास की होती है तो एनपी के 13 जीरो 45 400 ग्राम और बोरान 30 ग्राम 15 लीटर पाने में गोल करके स्प्रेइ करना चाहिए किसमों के उपर दोस्तों बात करते हैं जो बैराइटी हैं जो किसमे हैं ओनियान की सीजन के हिसाब से अलग अलग किसमे हैं जैसे रवी सीजन के उपर दोस्तों बात करें तो पूसा रेड है, पूसा लाइट रेड है, जिंदल नासिक रेड एन 5-3 के नाम से आती है, और भीमा सुपर जैंसी बैराइटी को आप लगा सकते हैं, खरीब सीजन के लिए दोस्तो एलूरा चायना किंग है, इसके अलावा पंच गंगा है, और प्रिशान्त हायुरिट ज में हैं और कापी अच्छा प्रोडक्शन आप इन किसमों से निकाल सकते हैं, अब कुछ भूमी ही होती हैं, जिन पर उतना अच्छा हमको पैदावार उतना अच्छा प्रोडक्शन देखने के लिए नहीं मलता है, प्रोपर खेट की तैयारी करना है, पहली बात और बैट ब बैकास अच्छा हो, तो इसके लिए जाड़ों का बैकास रूट डेवलाप्मेंट होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो जाड़ों का बैकास कैसे हो, सबसे बारा सवाल है, तो दोस्तों यूरिया और अबड़ा खाद के साथ आप हुमेक एसिट का जरूर प्रियोग करे तीस दिन से लेकर साथ दिन के मद्ध कभी भी हुमेक एसिट का यदि आप प्रियोग करते हैं, तो कंदों का बैकास, जाड़ों का बैकास अच्छा होता है, जब तक जाड़ों का बैकास अच्छा नहीं होगा, तब तक कंद का बैकास बहुत अच्छी बढ़वार नहीं ल प्लान्थे डिस्टेंस के ऊपर दोस्तों बात करते हैं कि कितनी दुरी पर पौधिरो प्रभण कर रहा है तो चार से पांच इंच यानि 10 ड्रप एरिगेशन से यानि ओपन फील्ड फर्मिंग आप कर रहे हैं तो फ्लेट एरिगेशन सबसे वढ़िया हैं प्रती एकड़ सीट्स के उपर दोस्तों बात करते हैं जब भी आप नरसरी तयार कर रहे हों कुछ किसान भाई डारेक्ट फील्ड पर सीट्स की वगाई कर द 3.5 केजी यानि 3.5 किलोग्राम सीट्स सबसेंट रहता है पर्याप्त रहता है एक एकड़ के लिए जानकारी प्रती एकड़ की दर से सेर कर रहे हैं खर्पतवार नियंतरा के उपर दुस्तों बात करते हैं वीट कंट्रॉल तो नराई गुलाई सबसे वेस्ट है क्योंकि इ और नराई गुलाई करें खर्पतवार मुक्त फसल आपको रखनी चाहिए दोस्तों बात करते हैं इस प्रेस सेडूल के उपर जो की काफी ज्यादा इंपोटेंट और अनिवार है देखिए इस प्रेस सेडूल समझने से पहले समझते हैं कौन कौन से बीमारी आती है तो दो बीमारी रोग कप्रकॉप देखने के लिगे में रहा है इनके लिए इस प्रे करना इस प्रे चलाना काफी ज्यादा इंपोटेंट होता है तो जो फर्स्ट इस प्रे है 15-25 दिन की आसपास की मद्ध की फसल होती है ट्रांस्प्लांट से तो इन सभी को मिक्स करके 15 लीटर प फसल पर खाद सेडूल की उपर बात करते हैं फर्स्ट खाद 20-25 दिन की फसल होती है तो इन तीनों खादों को प्रति एकर जड़ों के पास देखर से चाहिए सेकंड खाद 40-50 दिन की आसपास की फसल होती है 45 दिन तक में आप प्रियोप कर सकते हैं तीनों को मिक्स करके प् लेंगे उत्पादन की उपर दोस्तों बात करते हैं एक एकल पर प्याच का जो उत्पादन है 130-150 कोंटल की आसपास उत्पादन देखने के लिए मिलता है लागत एक एकल में 25-30,000 रुपे लाइफ साइकल लाइफ लागत 40 दिन की आसपास नरसरी तयार होने होने हैं 20 दिन सोफेस कोंटल क्वेडार माल लेते हैं तो यदि हम 15 2 1 520 कार देंगे तो 2,25,000 रुपे दोस्तों हमारा मना भागा गया 30,000 घटा देंगे तो 1,25,000 हमारा नेट प्रोफेट आ गया तो दोस्तों जो नेट प्रोफेट है 1,25,000 हमारा आ गया अब यादि कीमते अच्छी रहत तो प्रोफेट पढ़ेगा किमते घटी हैं पैदावार घटी है तो आमदानी भी घटने वाली है तो आज का जो हमारा मॉटेब था दोस्तों प्याज की खेती करते समय जो ठ्रिप्स का प्रकॉप देखने के लिगे मिलता है तो डाव एक ग्रुसांस की डेलिगेट को भी पानी में 20-25 एमल की दर से आपको इस्प्रे करना चाहिए उपर से सुग्राइब कर सकते हैं कौपर ऑक्सिक्लूराइट का इस पर कर सकते हैं डूपाउंट की करजाट का भी आप इस प्रे कर सकते हैं स्टार्टिंग की दिनों पर एम पैतालिस में कुझे 75 पर सेंट है प् निकाल सकते हैं प्याज की खेती से ज्यादा प्रोफेट निकाल सकते हैं कमाई कर सकते हैं उबीद करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो से आपको कुछ नया नौलेज़िवाल इंट्रेस्टिंग ज्यानवर्दक सीखने के लिए जयरूर मिला हो गया यादि आपको यह व लाइक करें धन्नवाद